So hey guys, welcome back to my YouTube channel. I am Deepika and today I am going to do some NEET important previous year question of chapter Sexual Reproduction in Flowering Plants of class 12th. आज हम इसके पार्ट टू के अंदर जो हमारा पिछले पार्ट वन का टॉपिक था pre fertilization structure and event, उससे उससे रिलेटेड आगे के कुछ क्वेश्चन करने वाले हैं। वहाँ हमने जो क्वेश्चन किए थे वो 2017 तक थे, काफ़ी क्वेश्चन जो है इस चैप्टर से पूछे गए थे, ठीक है। सो अभी जो है हम बचे हुए क्वेश्चन करने वाले हैं इस पार्ट के, ठीक है, इस टॉपिक के। So let's begin and here is the first question, that is, ये कह रहे हैं कि pollination in water hyacinth and water lily is brought about by the agency of. तो वाटर लिख रखा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि हाँ पानी से ही पॉलिनेशन हो रहा है। ये मैंने पार्ट वन के अंदर भी अच्छे से समझाया था, तो अगर आपने पार्ट वन ही देख रखा है तो एक बार जल्दी से उसको कंप्लीट करके आओ और फिर यहाँ पे करोगे तो बहुत ईजी पड़ेगा, ठीक है। सो वाटर से हो रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि वाटर से पॉलिनेशन हो रहा है, मीन्स वाटर लिख रखा आगे, किससे होता है इसका, इंसेक्ट और विंड से होता है, ठीक है। याद रख लेना, ये दो एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कह रहा है the ovule of an angiosperm is technically equivalent to, जो अगर आपने एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ रखी होगी तो उसमें एक वर्ड दे रखा है मेगास्पोरेंजियम, ठीक है। उस मेगास्पोरेंजियम को क्या बोला जाता है, उसको ओवल ही तो बोला जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन अपना NEET phase two two thousand sixteen में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following statement is not true, पूछ लिया ना not true, तो आपने NEET में बहुत सारी चीज़ें not true, not correct, wrong statement, तो इस तरीके से पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन को अच्छे से समझना है, फिर आंसर पे चलना है। सो ऑप्शन कह रहा है कि pollen grains of many species cause severe allergy, तो not true पूछ रखा है, बट ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल ट्रू है। क्यों है? क्योंकि बहुत सारी स्पीसीज के जो पॉलन ग्रेन है वो हमें एलर्जी कर देते हैं, ठीक है। फिर कह रहे हैं कि stored pollen in liquid nitrogen can be used in crop breeding program. So yes, ये बात भी बिल्कुल सही है। जो अपने क्रॉप ब्रीडिंग प्रोग्राम होते हैं उसमें हम पॉलन्स को स्टोर रखते हैं लिक्विड नाइट्रोजन के अंदर, ठीक है, और फिर उनको यूज़ करते हैं। अच्छा, ये अपना टेम्परेचर भी याद रखना है इसका कितना होता है, minus one ninety six degree Celsius. Next है कि tapetum helps in dehiscence of anther. ओहो, ये क्या बोल दिया इन्होंने, तो यही ऑप्शन जो है वो रॉन्ग है। क्यों है ये? क्योंकि जो टेपिटम है वो अपनी माइक्रोस्पोरेंजियम की जो चार लेयर होती है ना, तो उसमें सबसे इनर मोस्ट लेयर अपनी टेपिटम होती है। ये क्या करती है, ये पोलन ग्रेन को, जो डेवलपिंग पोलन ग्रेन है उनको नरिशमेंट प्रोवाइड करती है, ना कि डाइसेंस में हेल्प करती है, ठीक है। सो अपना रॉन्ग स्टेटमेंट यही हो जाएगा, ठीक है। So option C is correct. D कह रहा है कि exine of pollen grains is made up of, yes, exine जो है पोलन ग्रेन की एक एक्साइन होती है, एक इंटाइन होती है, है ना। तो एक्साइन जो है वो क्या रखती है, स्पोरोपोलेनिन की बनी हुई होती है, याद रखना।
और इंटाइन किसकी बनी होती है? तो भाई वो पैक्टिन और सेलुलोज की बनी होती है, ठीक है, एनसीईआरटी में दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कह रहा है कि which of the following statement is not correct. तो यहाँ भी बात कर दी है ना नॉट करेक्ट, तो देखते हैं कि कौन सी सही नहीं है। Pollen germination and pollen tube growth are regulated by chemical components of pollen interacting with those of the pistil. तो बिल्कुल सही बात है, ये जो पोलन का जर्मिनेशन होता है और जो पोलन ट्यूब की ग्रोथ होती है वो हमारे किस तरीके से रेगुलेट होती है, तो वो पोलन और पिस्टिल का जो इंटरेक्शन होता है वहीं से तो वो रेगुलेशन होता है उसका, ठीक है। तो ये बात तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट दे रखा है कि some reptiles have also been reported as pollinators in some plant species. Yes, ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है। हमारे रेप्टाइल्स हो गए, बर्ड्स हो गए, हमारी विंड uh, से मीन्स ये तो एबायोटिक फैक्टर है, तो बायोटिक में हमारे ये जो इंसेक्ट्स वगैरह हैं तो ये सारे जो है वो क्या करते हैं, पॉलिनेटर, एज अ पॉलिनेटर काम करते हैं प्लांट स्पीसीज में, तो ये बिल्कुल ठीक है। थर्ड दे रखा है कि pollen grains of many species can germinate on the stigma of flower but only one pollen tube of the same species grows into the style. तो यहाँ इन्होंने कर दी गड़बड़, और बताओ क्या गड़बड़ कर दी, ठीक है, तो जल्दी से बताओ। तो यहाँ इन्होंने बता रखा है कि मैनी स्पीसीज दे दिया, पोलन ग्रेन मैनी स्पीसीज। भाई मैनी स्पीसीज मीन्स अलग अलग स्पीसीज के थोड़ी ना पोलन ग्रेन किसी पे भी जाके जर्मिनेशन शो करेंगे, सेम स्पीसीज का होगा वही तो जर्मिनेट करेगा, ठीक है, और वही पोलन ट्यूब जो है वो रिलीज होएगा। तो ये बिल्कुल गलत दे रखा है इन्होंने। So option C is not correct. Insects that consume pollen और nectar without bringing about pollination are called pollen या नेक्टर रोबर। तो हाँ, ये बात बिल्कुल ठीक है, जो इंसेक्ट जो है वो पोलन या नेक्टर को कंज्यूम करते हैं और पॉलिनेशन भी नहीं करते हैं, ठीक है, तो उनको क्या बोलते हैं कि उन्होंने नेक्टर को चुरा लिया, रॉबर्स बोला जाता है उनको, पोलन या नेक्टर को, ठीक है। तो चोरी यहाँ यहाँ नहीं होती, चोरी तो प्लांट में भी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ये कह रहे हैं कि proximal end of the filament of stamen is attach to the, proximal end होता है जो अपना किसका, स्टेमन का जो फिलामेंट है उसका जो प्रॉक्सिमल एंड है तो किससे अटैच है। तो देखो ये अपना स्टेम स्टेमन है तो इसका क्या हो जाएगा, स्टोक, ठीक है, ये अपना वो एंथर टाइप, ठीक है। तो ये वाला एंड पूछ रखा है, तो ये किससे अटैच है भाई, ये थैलेमस से अटैच होता है या पेटल से कह सकते हैं हम। सो ऑप्शन दे रखे प्लेसेंटा, थैलेमस, एंथर या connective. So right option is B, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कह रहे हैं कि filiform apparatus is a characteristic feature of, तो ये बच्चे बच्चे को पता है 12th के क्या कि फिलीफॉर्म अपार्टस जो होता है वो करेक्टरिस्टिक फीचर किसका होता है। तो ये अपना जो ओवल था उसमें यहाँ पे तो तीन एंटीपोडल सेल थी, यहाँ पे सेंट्रल सेल थी, यहाँ पे अपनी सिनर्जिड थी और यहाँ पे अपनी एग सेल थी। तो इस सिनर्जिड के अंदर ही तो फिलीफॉर्म अपारेटस होती है, ठीक है। क्या काम करती है, तो ये गाइड करती हैं पॉलन ट्यूब को ओवल के अंदर एंट्री लेने के लिए, याद रख लेना। So option B is correct for this.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कह रहा है कि in angiosperm microsporogenesis and megasporogenesis. भाई देखो एंजियोस्पर्म में जो माइक्रोस्पोरोजेनेसिस है, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस का मतलब होता है माइक्रोस्पोर का बनना through meiosis in microspore mother cell. तो इसी तरीके से मेगास्पोर स्पोरोजेनेसिस का भी यही मतलब होता है क्या, मेगास्पोर का बनना थ्रू मियोसिस। किसमें होती है मियोसिस? मेगास्पोर मदर सेल में। तो इनके अंदर क्या चीज़ कॉमन पाई जा रही है, तो यहाँ पे मिल रहा है हमें मियोसिस। सो देखते हैं option, involve meiosis occur in ovule, नहीं नहीं दोनों ओवल में थोड़ी ना होते हैं भाई, और दोनों एंथर में भी नहीं होते। गैमेट बनाते हैं विदाउट फर-, विदाउट फर्दर डिवीज़न, तो ऐसा कुछ नहीं होता भाई, ठीक है। डिवीज़न तो होगा, मियोसिस तो होती है। So option A is correct for this, meiosis होती है इनके अंदर। नेक्स्ट कह रहा है कि male gametophyte in angiosperm produce, जो मेल गैमेटोफाइट है एंजियोस्पर्म के अंदर वो क्या प्रोड्यूस करता है, तो थोड़ा ध्यान देखना, ये मेल गैमेट नहीं दे रखा है, ये मेल गैमेटोफाइट दे रखा है, पहले तो ये चीज़ ध्यान रखो। मेल गैमेटोफाइट किसको बोलते हैं? यस, तो ये बोला जाता है किसको? पॉलन ग्रेन को, ठीक है। एनसीईआरटी में दे रखे ना इनके अलग अलग नेम, सब सारे याद रखने हैं, अगर NEET क्लियर करना है तो सब याद होना चाहिए। तो मेल गैमेटोफाइट बोला जाता है भाई पोलन ग्रेन को। अब पोलन ग्रेन के अंदर क्या होती है, दो सेल में कन्वर्ट, मतलब उसके अंदर दो सेल बनती है, एक वेजिटेटिव सेल बनती है, एक क्या बनती है, जेनरेटिव सेल बनती है। अब ये जो वेजिटेटिव होती है ये होती है बड़ी, और जेनरेटिव सेल होती है छोटी और फ्री होती है। तो ये जो जेनरेटिव सेल होती है बाद में ही डिवाइड होके दो मेल गैमेट बना लेती है या दो स्पर्म बना लेती है। तो ओवरऑल यहाँ पे अगर देखा गया तो गैमेटोफाइट का जिक्र नहीं हुआ, तो गैमेटोफाइट सॉरी जेनरेटिव सेल का जिक्र नहीं हुआ, ठीक है। तो जेनरेटिव सेल नहीं बन रही है तो मीन्स दो स्पर्म बन रहे हैं या दो मेल गैमेट बन रहे हैं। सो एक वेजिटेटिव सेल और दो स्पर्म या दो मेल गैमेट कि जहाँ भी होंगे वही अपना ऑप्शन हो जाएगा। कहाँ है भाई वो? सो ऑप्शन सी में दे रखे हैं, मुझे तो यही दिख रहा है। So option C is correct for this, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कह रहा है कि which of the following are the important flower rewards to the animal pollinators. जो अपने एनिमल पॉलिनेटर होते हैं उनको फ्लावर जो है वो रिवार्ड देता है, क्या देता है? फ्लोरल फ्रेगनेंस देता है? नहीं, थोड़ी ऐसा थोड़ी ना होता है कि वो फ्लावर पे आया और फिर बाद में जब वो उड़ता है तो उसमें से ही हमें खुशबू देखने को मिलती है कि वो हर जगह महक ही जो है छोड़ के जा रहा है, ऐसा थोड़ी ना होता है। तो ये ऑप्शन अपना इनकरेक्ट है। Protein pellicle and stigmatic exudates, ये भी गलत है। Colour and large size of flower, तो ऐसा थोड़ी ना देता है उसको कलर दे देगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। क्या देता है वो? नेक्टर और पॉलन ग्रेन्स जो होता है वो, अ, खाने के लिए देता है उनको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following may require pollinators but is genetically similar to autogamy. So अगर आपने मेरा पार्ट वन देखा होगा तो ये क्वेश्चन भी आपको बिना बताए ही समझ आ गया होगा, ठीक है। जिसने नहीं देखा जल्दी से देख के आओ। सो ऑटोगैमी के बिल्कुल जेनेटिकली सिमिलर कौन सा होता है? ऑप्शन इज जेनेटोगैमी, ठीक है। ऑटोगैमी क्या होता है अपना? एक ही फ्लावर के अंदर पॉलिनेशन हो रहा है। जेनेटोगैमी होता है प्लांट है उसका अलग अलग फ्लावर पे जो है वो मतलब सेम प्लांट है बट फ्लावर जो है वो अलग अलग है, ठीक है। वो तो अपना जेनेटोगैमी। तो यही तो जेनेटिकली सिमिलर होंगे, क्यों होंगे? क्योंकि सेम जीनोटाइप है भाई, सेम स्पीसीज है, सेम प्लांट है, तो सेम जीनोटाइप है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कह रहे हैं कि which one of the following statement is not true फिर से नॉट ट्रू आ गया तो ये नॉट ट्रू ज़्यादा ही पूछे जाते हैं। तो चलो देखते हैं क्या है। The flower pollinated by flies and bat secrete foul odour to attract them yes बिल्कुल सही बात है ये, ठीक है। फिर कह रहा है कि honey is made by bees by digesting pollen collected from flowers तो ये क्या बोल दिया? हनी जो है वो हमें पोलन डाइजेस्ट करके थोड़ी ना मिलता है, वो हमें नेक्टर से मिलता है, ठीक है? So option B is not true फिर दे रखा है pollen grains are rich in nutrients and they are used in the form of tablet and syrup ये भी बिल्कुल सही बात है पोलन ग्रेन के अंदर न्यूट्रिएंट होते हैं और उनको हम टैबलेट और सिरप के फॉर्म में यूज़ करते हैं। और फिर पोलन ग्रेन जो होते हैं, बहुत सारे प्लांट के वो एलर्जी कोज करते हैं ब्रोंकियल इन्फेक्शन या फिक्शन शो करते हैं कुछ लोगों में, ठीक है? तो ये भी करेक्ट है। फिर कह रहा है कि the hilum is a scar on the जो हाइलम होता है वो क्या होता है भाई? तो देखो, एक जो अपना ओवल है वो एक कहाँ ओवल जो है वो किससे अटैच होता है? तो अपना ओवल जो है वो फनिकल से अटैच होता है, फनिकल से। अगर एन अच्छे से पढ़ी है तो ये फनिकल से अटैच होता है। तो फनिकल से जहाँ जिस पोर्शन पे अटैच होता है ना, जिस स्कार पे अटैच होता है, उसको हाइलम बोला जाता है। तो हाइलम को क्या कहेंगे? सीड पर होता है, ठीक है? सो सीड पर देखने को हमें ये मिलता है, ठीक है? और जहाँ से फनिकल अटैच होता है वहाँ पे। So option C is correct. ये कह रहा है कि जेनेटोगैमी इन्वॉल्व्स, जेनेटोगैमी क्या होता है? तो कितनी बार बताएँ हम कि भाई ये एक प्लांट है, ये इसके फ्लावर हैं, तो एक प्लांट में जब डिफरेंट डिफरेंट फ्लावर्स का पोलिनेशन हो रहा है, ठीक है, पोलन जो है स्टिग्मा पर आ रहे हैं, ठीक है, डिफरेंट फ्लावर के, तो उस प्रोसेस को बोला जाता है जेनेटोगैमी, ठीक है। सो फर्स्ट ऑप्शन क्या दे रखा है अपना, fertilization of a flower by the pollen from another flower of the same plant, तो बिल्कुल सही बात है, यही अपना ऑप्शन है। फिर कह रहा है fertilization of flower by the pollen from the same flower, नहीं सेम फ्लावर में नहीं होता है ये। Fertilization by the pollen from of another, नहीं अनदर प्लांट में भी नहीं होता ये, सेम स्पीसीज होनी चाहिए, सेम प्लांट होना चाहिए, बट फ्लावर दूसरा होना चाहिए, ठीक है, और ये भी गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कह रहा है pollen tablets are available in the market for, pollen tablet जो होते हैं वो मार्केट में अवेलेबल होती है, क्यों अवेलेबल होती है भाई? भाई फूड के लिए अवेलेबल होती है, है ना, फूड सप्लीमेंट के लिए। So right option is supplementing food, ठीक है। नेक्स्ट है कि function of filiform apparatus is to, तो ये मैंने पीछे क्वेश्चन में बताया था, ये पॉलन ट्यूब को गाइड करता है किसके अंदर एंट्री लेने के लिए, ओवल के अंदर एंट्री लेने के लिए। सो यहाँ पे जो ऑप्शन है, कौन सा ऑप्शन है अपना, डी, ये नेक्टर को प्रोड्यूस कर रहा है, ऐसे कुछ नहीं होता है। सो ये गाइड करता है, और किसका करेक्टरिस्टिक फीचर होता है ये, सिनर्जीड का, ठीक है। सो यहाँ तक हमें इसके जो है क्वेश्चन वो कंप्लीट होते हैं। सो, इस पार्ट में इतना ही गाइज, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और इसका बनाएंगे अभी दो तीन पार्ट और बनने वाले हैं इसके, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, ठीक है। So thanks for watching my video guys, and if you like my video then also subscribe my channel.